नमस्कार साथियों, मैं हूं रविन और आप देख रहे हैं plus study IQ the accurate knowledge. दोस्तों, आज की अगर हम वीडियो की बात करें, बहुत शानदार यहाँ पे एक वैकेंसी का नोटिफिकेशन लेके आप लोगों के सामने आ गए हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं Lab Technician के लिए दोस्तों यहाँ पे वैकेंसी जारी की गई है। Lab Technician की वैकेंसी के साथ ही काउंसलर के लिए दोस्तों ब्लड बैंक में वैकेंसी है और काउंसलर के लिए ओएसटी सेंटर में इसमें वैकेंसी जारी की गई है। साथ ही बात करें दोस्तों दोस्तों डाटा मैन, जो मैनेजर के लिए भी ओएसटी सेंटर पे ये वैकेंसी जारी की गई है। ये वैकेंसी दोस्तों किसके द्वारा जारी की गई है, साथ ही आप इसमें कैसे अप्लाई कर सकेंगे और दोस्तों इसमें क्या सैलरी रहेगी, पूरी डिटेल हम इसमें देखने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को आगे देखने से पहले अगर दोस्तों चैनल पे नए हैं तो चैनल को यार सब्सक्राइब कर लीजिए, तो साथ ही वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिए। देख लेते हैं दोस्तों ये वैकेंसी किसके द्वारा जारी की गई है। तो ये वैकेंसी दोस्तों जो district health and family welfare society Fatehabad के द्वारा हाल ही में इसका officially notification जारी किया गया है। और इसकी दोस्तों फॉर्म भरने की जो क्लोजिंग डेट अगर बात करें, लास्ट डेट की बात करें तो वो 16/1/2023 रहने वाला है। कैसे आप फॉर्म भरेंगे ये हम पूरी डिटेल देखेंगे, लेकिन हम देख लेते हैं दोस्तों सबसे पहले इसमें क्या-क्या क्वालिफिकेशन, सैलरी क्या रहेगी इसमें। तो Lab Technician के लिए दोस्तों ये वैकेंसी जारी की गई है, जिसमें आईसीसी, आईसीटीसी प्रोग्राम के तहत ये वैकेंसी आई है, जिसमें एक ही वैकेंसी है दोस्तों अनरिजर्व कैटेगरी के लिए। और इसकी सैलरी की अगर हम बात करें तो आपकी इक्कीस हज़ार सैलरी यहाँ पे रहने वाली है। अब इसमें कौन अप्लाई करेगा, क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों जिन्होंने ग्रेजुएट किया है मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी से, यानी बीएससी एमएलटी जिन्होंने किया है दोस्तों, और साथ ही जिनके पास एक साल का दोस्तों आफ्टर ग्रेजुएशन के बाद एक्सपीरियंस है, तो वो इसमें अप्लाई कर सकता है। साथ ही अगर हम बात करें diploma in medical laboratory technology, यानी जिन्होंने दोस्तों dmlt किया है और dmlt करने के बाद दोस्तों जिनके पास मिनिमम दो साल का एक्सपीरियंस है आफ्टर डिप्लोमा के बाद, तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकता है। साथ ही अगर हम बात करें तो दोस्तों वो कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं जो रजिस्ट्रेशन रखते हैं दोस्तों हरियाणा पैरामेडिकल काउंसिल के लिए। तो दोस्तों हरियाणा पैरामेडिकल काउंसिल का जिनके पास रजिस्ट्रेशन है और मिनिमम दो साल का जिनके पास एक्सपीरियंस है आफ्टर डिप्लोमा के बाद, तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में दोस्तों वर्किंग नॉलेज ऑफ कंप्यूटर का यहाँ पे मांगा गया है। तो ये सारी दोस्तों क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए। तो ये अगर हम बात करें तो हरियाणा के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए ये वैकेंसी जारी की गई है। बात कर लेते हैं दोस्तों काउंसलर ब्लड बैंक के लिए जो वैकेंसी जारी की गई है, जिसकी सैलरी दोस्तों इक्कीस हज़ार रहने वाली है और अनरिजर्व कैटेगरी पे दोस्तों एक ही वैकेंसी इसमें जारी की गई है। इसमें भी दोस्तों qualification post graduate in social worker के लिए यहाँ पे सोशियो सोशोलॉजी, साइकोलॉजी और दोस्तों एंथ्रोपोलॉजी, ह्यूमन डेवलपमेंट में दोस्तों यहाँ पे ग्रेजुएशन मांगा गया है। एक्सपीरियंस की अगर हम बात करें दोस्तों, इसमें मिनिमम टू इयर्स का एक्सपीरियंस एसेंशियल क्वालिफिकेशन इसमें मांगा गया है। और डिजायरेबल जो क्वालिफिकेशन दोस्तों एक्सपीरियंस की अगर हम बात करें तो नॉलेज ऑफ कंप्यूटर और प्रोफिशिएंसी यहाँ पे एमएस ऑफिस पे दोस्तों यहाँ पे वर्क आना चाहिए। देख लेते हैं जो नेक्स्ट vacancy यहाँ पे जारी की गई है ओएसटी सेंटर के लिए है दोस्तों, काउंसलर की vacancy इसमें जारी की गई है जिसमें इक्कीस हज़ार सैलरी रहेगी। और दोस्तों बात करें दोस्तों इसमें एक ही vacancy है, अनरिजर्व कैटेगरी में है, जिसमें भी दोस्तों बैचलर डिग्री साइकोलॉजी के अंदर, सोशल साइंस के अंदर, ह्यूमैनिटीज़ और those who have received training in counselling जो drug user, prior experience working with drug user prefer यहाँ पे मांगा गया है। तो ये सारी क्वालिफिकेशन जिनके पास है तो वो इसमें अप्लाई कर सकता है। साथ ही ओएसटी सेंटर में दोस्तों डाटा मैनेजर के लिए भी vacancy है, एक ही vacancy है इसमें भी, और इसकी सैलरी भी इक्कीस हज़ार रहेगी। Should be graduate with formal जो ट्रेनिंग इन कंप्यूटर एप्लीकेशन में दोस्तों ग्रेजुएशन यहाँ पे मांगा गया है। तो आप देख सकते हैं ये vacancy के लिए अगर जो फॉर्म आपको चाहिए दोस्तों और अपडेट चाहिए इस vacancy रिलेटेड तो इस साइट पे आप विजिट कर सकते हैं N H M Fatehabad dot organisation पर। और दोस्तों इसमें आप कैसे अप्लाई करेंगे इस पर हम आ जाते हैं। तो अप्लाई करने के लिए दोस्तों यहाँ पे टर्म और कंडीशन यहाँ पे दी गई हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो फॉर्म भराना है दोस्तों, एप्लीकेशन will be accepted दो एक दो हज़ार तेईस से यहाँ पे दोस्तों सोलह एक दो हज़ार तेईस तक ये दोस्तों फॉर्म भरे जाएंगे। और उसको फॉर्म भरने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक एप्लीकेशन फॉर्म रहेगा जो आपको इस एड्रेस पे यहाँ पे सेंड करना होगा। अब एप्लीकेशन फॉर्म आपको कहाँ से मिलेगा, तो एप्लीकेशन फॉर्म के लिए दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है, pdf में ही आपको इसमें एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म एडवर्टाइजमेंट नंबर इसका यहाँ पे सभी के लिए दोस्तों ये फॉर्म आपको फिलअप करना होगा अच्छे से। फिलअप करने के बाद आपको क्या करना होगा दोस्तों, सारे डॉक्यूमेंट इसमें अटैच करने होंगे और अटैच करने के बाद हमको एक एड्रेस पे दोस्तों या तो आप स्वयं जाकर जमा करा सकते हैं या स्पीड पोस्ट के द्वारा आप यहाँ पे सेंड कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे पूरी डिटेल हम देख लेते हैं। आपको जो एड्रेस यहाँ पे दिया गया है, जो रजिस्टर्ड पोस्ट और स्पीड पोस्ट या any type post and hand application, यानी दोस्तों हाथ के द्वारा भी आप जहाँ पे हाथ से जाके भी जमा करा सकते हैं। और एड्रेस यहाँ पे दिया गया है room number 109 first floor civil surgeon office sector 3 H U D A polycyclic जो फतेहाबाद पॉलीक्लिनिक जो फतेहाबाद यहाँ पे दोस्तों इस एड्रेस पे आपको हरियाणा में जाके तो ये फॉर्म यहाँ पे भरा जाएगा, सबमिट किया जाएगा। तो इस एड्रेस पे आप स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेज सकते हैं या स्वयं जाके भी दोस्तों आप यहाँ पे जमा करा सकते हैं।
इस वैकेंसी से रिलेटेड अगर आपको किसी भी प्रकार का दोस्तों डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही दोस्तों इसका जो ऑफिशियली pdf है, एक यहाँ पे इम्पोर्टेंट यहाँ पे जानकारी और यहाँ पे साझा कर लेते हैं कि इसमें आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाना होगा और दो सौ रुपये का ये डिमांड ड्राफ्ट बनेगा एज एप्लीकेशन फ़ी। और चेयरमैन जो district health and family welfare society के नाम से दोस्तों ये आपका डिमांड ड्राफ्ट बनेगा और ये नॉन रिफंडेबल रहेगा। ठीक है, तो इस पे आपको डिमांड ड्राफ्ट एप्लीकेशन फ़ीस भी यहाँ पे रिक्वायर मांगी गई है। तो हरियाणा के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए बहुत शानदार ये वैकेंसी है। ठीक है, तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसका ऑफिशियली pdf के लिए आप हमारे telegram channel से इसका ऑफिशियली pdf आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। telegram channel की लिंक भाई इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, वहाँ से आपको telegram channel से लिंक में आप जाके ज्वाइन कर लीजिए telegram channel को, वहाँ से pdf आपको आसानी से मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यार। Thank you so much. Video को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिए। Thank you so.